चिया बेहतर है या Subza? हेलो गाइस, कैसे हो? I hope सब बढ़िया होंगे, बेहतर होंगे, अच्छे स्वास्थ्य के साथ ज़िंदगी बिता रहे होंगे। तो welcome back, आप अच्छी सी वीडियो लेके आए आपके लिए फिटनेस से संबंधित। अपना बहुत अच्छा टॉपिक है चिया सीड या Subza. ये बहुत ही छोटे छोटे बीज होते हैं जो अक्सर लोग यूज़ करते हैं, पर इसके बारे में बहुत सारे कंफ्यूज होते हैं कि यार चिया सीड यूज़ करें या Subza यूज़ करें। तो शुरुआत करते हैं इन सब के बारे में, अलग अलग डिटेल्स के बारे में जानेंगे, कुछ टॉपिक अपन ऐड कर लेंगे, उनसे अपन को समझ में आएगा चिया सीड बेहतर है या Subza बेहतर है। ये दोनों बीज देखने में एक जैसे लगते हैं, पर इन दोनों के बीच में अंतर बहुत होता है। तो आइए जानते हैं क्या अंतर होता है इन दोनों के बीच में। पहला होता है रंग में अंतर। चिया सीड, चिया सीड के बीज छोटे, अंडाकार, सलेटी और उनके ऊपर वाइट वाइट डॉट टाइप के होते हैं। ऐसे आप देखोगे तो बहुत छोटे से लगेंगे, अंडे की तरह होते हैं। और ये मैक्सिको के होते हैं, इंडियन नहीं है, ये मैक्सिको का मूल पौधा है। और Subza ये भारतीय होता है। ये जो तुलसी के जब बीज, वो जो फूल लगते हैं, उनके जो फल बनते हैं छोटे छोटे, उनके ऊपर से निकाला, उनके बीज से निकाला जाता है, उसको बोलते हैं Subza. और ये गहरे काले रंग का होता है, ठीक है, समझ गए। वो मैक्सिकन है, ये इंडियन है। दूसरा है पोषण का अंतर। चिया सीड, चिया सीड के अंदर omega three fatty acid, fibre और एंटीऑक्सीडेंट की भरपूर मात्रा होती है। जी हाँ, और प्रोटीन का सोर्स भी होता है, ये भरपूर है इन चीज़ें के। अब दूसरे है Subza बीज। ये आयरन, कैल्शियम और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर ये भी होते हैं। भरपूर कैल्शियम मिलेगा आपको, आयरन मिलेगा इसके अंदर से। ये तासीर में ठंडे होते हैं और आपको ठंड पहुंचाने का काम करते हैं, साथ ही पाचन को बेहतर करने में भी ये काम में आते हैं। तीसरा है गाढ़ापन। ये जब पानी में डालते हैं तो गाढ़े कैसे होते हैं। चिया सीड जब आप इनको पानी में डालोगे तो एक जेल जैसा रूप ले लेते हैं ये। हाँ, आपको इनका अंतर पहचानना हो तो जेल बन जाते हैं। और Subza बीज होते हैं, उनको पानी में डालोगे तो ये गाढ़े नहीं होते, वैसे ही पड़े रहते हैं उसके अंदर, नरम हो जाते हैं थोड़े से। अब एक बड़ा सवाल आता है कि कैसे खाएं चिया सीड। चिया सीड को सबसे बेहतर तरीका है खाने का, एक चम्मच चिया सीड लीजिए, उसके अंदर तीन चम्मच पानी मिलाइए, वो जेल जैसा बन जाता है। रात भर भिगाओ, ओवरनाइट सोक करो, दी बेस्ट है। नहीं भिगो, एक घंटे के लिए भिगो सकते हो, उसको आप खाओ, मस्त टेस्टी लगेगा खाने में भी। उसको आप स्मूदी में और ओट मील में और आप अपनी सलाद के ऊपर और एनीवन जो भी आप कोई पेस्ट वगैरह की चीज़ बनाते हो, जैसे जो जस्ट लाइक चटनियाँ वगैरह बनाते हो, उसमें भी डाल सकते हो। अब Subza, इसको आप एक या दो चम्मच लो, इसको थोड़े से पानी में भिगो, तीस मिनट के लिए भिगो दो, ये उसमें मिल जाएगा। छोटे छोटे थोड़े से फड़के से फूल जाएंगे। इनको भी आप स्मूदी में, ओट मील में, अपने सलाद के ऊपर, जूस के अंदर, शेक के अंदर, किसी में मिला सकते हो। ये भी उसी के तरह के काम करते हैं। अब बड़ा सवाल आता है कि आपने इतने सारे अंतर सुन लिए तो अब कौन सा खाएं। आप सोच रहे हो, कन्फ्यूजन है कि यार Subza बीज खाएं कि यार फिर अपन सही सीड खाएं।
दोनों खा सकते हो, दोनों के बेहतरीन परिणाम हैं, बॉडी के ऊपर अच्छे से अच्छे रिजल्ट आते हैं। ये बीज होते हैं, बीजों के बहुत और कई तरह के बीज होते हैं, जैसे फ्लैक्स सीड और पम्पकिन सीड, ये भी उनके अभी वीडियो बनाऊंगा आपके लिए कभी, तो फिर उनमें पता लगेगा उनके क्या क्या फ़ायदे हैं। तो इनको आप दोनों को खाइए, उसमें कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम और एंटीऑक्सीडेंट मिलेगा आपको, थोड़ी प्रोटीन की मात्रा भी मिल जाएगी। दोनों खाओ, दोनों बेहतर होते हैं। अब दूसरा सवाल ये है, कई पूछते हैं किसको नहीं खाना चाहिए। गर्भवती महिलाओं को, जिनको कोई बीमारी हो, जैसे कि शुगर हो या फिर कोई भी एनीवन किस तरह कोई इंटेस्टाइन आंतों से संबंधित कोई बीमारी हो, तो एक बार डॉक्टर से सलाह कर ले फिर इनको खाएं, ठीक है। तो ये थी चा चिया सीड और Subza के बीच में अपनी इन्फॉर्मेशन थोड़ी सी। आपको वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना, और नेक्स्ट वीडियो में अपन जल्दी ही बताएंगे शानदार सी एक ऐसे ही इंग्रेडिएंट को लेकर। तो वीडियो शेयर कर दो, और जो भी अपने चाहने वाले भाई हैं, जो अपने को पसंद करते हैं, उनके पास पहुंचाओ इस वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करके ज़रूर बताना कि मुझे इसमें कोई कमी है तो ज़रूर मैं सुधार करूँगा, ठीक है। Thank you, love you all.